नमस्कार पढ़ंतुओं, स्वागत है आपका the pdhantu classes के आज के इस लेक्चर में। आज हम देखने जा रहे हैं chhattisgarh samny gyan का एक और महत्वपूर्ण टॉपिक। पिछली क्लास में हमने किया था छत्तीसगढ़ की उन विभूतियों के नाम, उन व्यक्तियों के नाम जिनको पद्म पुरस्कार प्राप्त हुआ है, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री। ठीक है, तो आशा करता हूं कि आप लोगों ने उस लेक्चर को देखा होगा और उसको अच्छे से आपने नोट कर लिया होगा। आज हम देखने वाले हैं छत्तीसगढ़ शासन द्वारा प्रत्येक वर्ष राज्य स्थापना दिवस के अवसर पर नवंबर माह में छत्तीसगढ़ के अलग-अलग विभिन्न क्षेत्रों में उल्लेखनीय योगदान देने वाले व्यक्ति विशेष को राज्य अलंकरण से सम्मानित किया जाता है। इस राज्य अलंकरण के अंतर्गत अलग-अलग विभागों द्वारा अलग-अलग सम्मान और पुरस्कार दिए जाते हैं व्यक्ति विशेष को उनके उल्लेखनीय योगदान के लिए। तो आज हम देखने वाले हैं कि कौन-कौन से सम्मान दिए जाते हैं, वो किस क्षेत्र में दिए जाते हैं, वे किस विभाग द्वारा प्रायोजित हैं, किस विभाग द्वारा उसको दिया गया है, स्पॉन्सर किया गया है, और प्रथम प्राप्तकर्ता कौन है। ठीक है, मैं यहां पर वर्ष का उल्लेख नहीं कर रहा हूं, इसके लिए मैं आपको एक सेपरेट शीट प्रोवाइड कर दूंगा जिसमें इन सम्मानों के शुरू होने का जो वर्ष है वो मेंशन रहेगा, क्योंकि कुछ सम्मान जो है वो बाद में जुड़े, कुछ सम्मान वर्ष 2001 में शुरू हुए, तो इसलिए मैं वो सम्मान के जो वर्ष है उसको अलग से आपको बता दूंगा, क्योंकि अभी तक परीक्षा में सम्मान के शुरू होने का वर्ष ज़्यादातर नहीं पूछा गया है। जो पूछा गया है वो प्रथम प्राप्तकर्ता पूछा गया है, विभाग का नाम भी पूछा जा चुका है और सम्मान प्राप्त करने वाले व्यक्तियों के नाम पूछे जा चुके हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। शहीद वीर नारायण सिंह सम्मान। शहीद वीर नारायण सिंह सम्मान जो है वो आदिवासी एवं पिछड़ा वर्ग के उत्थान के लिए दिया जाता है। आदिवासी और पिछड़ा वर्ग के उत्थान के लिए दिया जाने वाला हमारे राज्य अलंकरण सम्मान में है शहीद, शहीद वीर नारायण सिंह सम्मान। और आदिम जाति कल्याण विभाग द्वारा यह पुरस्कार प्रदत्त किया जाता है, यानी आदिम जाति कल्याण विभाग द्वारा इस सम्मान को प्रायोजित किया गया है। और सबसे जो प्रथम प्राप्त करता है, जब ये सम्मान की शुरुआत हुई तो जो प्रथम प्राप्त करता है इस राज्य अलंकरण सम्मान या पुरस्कार के, वो आदिवासी शिक्षण समिति पाड़ीमल, आदिवासी शिक्षण समिति पाड़ीमल है। ध्यान रखिएगा, व्यक्ति विशेष या संस्था, व्यक्ति विशेष या एक संस्था को इसमें नॉमिनेट किया जाता है, उसके लिए आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं और फिर उसके अनुसार उस वर्ष के लिए पुरस्कार या सम्मान विभाग द्वारा घोषित किए जाते हैं। ठीक है, तो व्यक्ति या संस्था, तो ये देखिए संस्था को मिला था, आदिवासी शिक्षण समिति पाड़ीमल को यह सम्मान दिया गया था प्रथम बार। दूसरा, गुरु घासीदास सम्मान। गुरु घासीदास सम्मान दिया जाता है सामाजिक चेतना और दलित उत्थान के क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य करने वाले व्यक्ति या संस्था को। सामाजिक चेतना और दलित उत्थान, है ना, सामाजिक चेतना, दलित उत्थान। जबकि पिछले में क्या था, आदिवासी एवं पिछड़ा वर्ग उत्थान, है ना। तो ध्यान रखिएगा, सामाजिक चेतना, दलित उत्थान, ठीक है। यह भी आदिम जाति कल्याण विभाग द्वारा ही प्रायोजित है और सबसे प्रथम प्राप्त करता है रतनलाल जांगड़े और राजमहंत जगतू सोनकर। रतनलाल जांगड़े और राजमहंत जगतू सोनकर। तो ये ध्यान पर रखिएगा आप, गुरु घासीदास सम्मान। और आप बहुत अच्छे से जानते हैं सतनाम पंथ के प्रवर्तक परम पूज्य गुरु घासीदास जी हैं, जो गुरु घासीदास जी ने ही सतनाम पंथ की स्थापना छत्तीसगढ़ में की थी, ठीक है। तीसरा हम देख लेते हैं, तीसरा जो सम्मान है वो है हाजी हसन अली सम्मान, ठीक है। नाम से थोड़ा सा समझ में आ रहा होगा, हाजी हसन अली सम्मान ये उर्दू भाषा की सेवा क्षेत्र में दिया जाने वाला सम्मान है। उर्दू भाषा की सेवा, उर्दू भाषा में उल्लेखनीय कार्य करने वाले व्यक्ति या संस्था को प्रदत्त किया जाता है। यह भी आदिम जाति कल्याण विभाग द्वारा ही प्रायोजित है और जो प्रथम प्राप्त करता है उस व्यक्ति का नाम है सैमुअल डेनियल। सैमुअल डेनियल नाम है जो प्रथम प्राप्त करता थे हमारे छत्तीसगढ़ राज्य में, किसके? हाजी हसन अली सम्मान के, ठीक है। चौथा जो सम्मान है वो गुंडाधूर सम्मान। अच्छा, शुरुआत के तीनों में कॉमन चीज देखिएगा, तीनों आदिम जाति कल्याण विभाग द्वारा प्रायोजित है। पहला है शहीद वीर नारायण सिंह सम्मान, गुरु घासीदास सम्मान और हाजी हसन अली सम्मान। गुरु घासीदास जी सतनाम पंथ के प्रवर्तक हैं। शहीद वीर नारायण सिंह ये स्वतंत्रता संग्राम के छत्तीसगढ़ राज्य के प्रथम स्वतंत्रता सेनानी के रूप में इन्हें जाना जाता है, ठीक है। गुंडाधूर सम्मान जो है वो खेल के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए दिया जाता है। खेल के क्षेत्र में राज्य से उल्लेखनीय योगदान यदि दिया गया है, नेशनल लेवल पे यदि आपने राज्य को संबोधित किया है या राज्य को आपने लीड किया है, तो खेल के क्षेत्र में योगदान के लिए दिया जाने वाला पुरस्कार है गुंडाधूर सम्मान। और खेल एवं युवा कल्याण विभाग द्वारा प्रायोजित है और खेल एवं युवा कल्याण द्वारा प्रायोजित होने के साथ जो प्रथम प्राप्त करता थे वे थे आशीष अरोरा, जो मुख्य रूप से वॉलीबॉल खिलाड़ी थे। आशीष अरोरा जो वॉलीबॉल खिलाड़ी थे छत्तीसगढ़ राज्य से, और इन्होंने राज्य का नाम रोशन किया। बहुत से प्रतियोगिताओं में इन्होंने राज्य का प्रतिनिधित्व किया था। तो आशीष अरोरा वॉलीबॉल खिलाड़ी प्रथम प्राप्त करता है गुंडाधूर सम्मान के।
इसके बाद देख लेते हैं प्रवीर चंद भंजदेव सम्मान, महाराजा प्रवीर चंद भंजदेव सम्मान, ठीक है। प्रवीर चंद भंजदेव सम्मान आप बहुत अच्छे से जानते हैं, बस्तर के काकतीय वंश के राजा थे, राजन थे। इनके नाम पर, महाराजा प्रवीर चंद भंजदेव जी के नाम पर तीरंदाजी के क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले व्यक्ति को दिया जाता है यह सम्मान। यह भी खेल एवं युवा कल्याण विभाग द्वारा ही प्रदत्त होता है और जो पहले इस सम्मान के प्राप्तकर्ता हैं वे हैं अरविंद सोनी और टेकलाल। दो व्यक्तियों को दिया गया था, अरविंद सोनी को और टेकलाल को। प्रवीर चंद भंजदेव सम्मान तीरंदाजी के क्षेत्र में खेल एवं युवा कल्याण द्वारा दिया गया था, अरविंद सोनी और टेकलाल। क्लियर हो रही है बात। उसके बाद देख लेते हैं अगला सम्मान जो है वो है मिनी माता सम्मान। ठीक बात है। देखिए ये दोनों खेल एवं युवा कल्याण विभाग द्वारा प्रदत्त थे ना। शुरू के जो तीन सम्मान थे वे किस विभाग से संबंधित थे? वे संबंधित थे आदिम जाति कल्याण विभाग से संबंधित थे। और यहां पर गुंडाधूर सम्मान और प्रवीर चंद भंजदेव सम्मान जो है ये खेल एवं युवा कल्याण विभाग से संबंधित थे। अब देख लेते हैं मिनी माता सम्मान। मिनी माता सम्मान महिला उत्थान के क्षेत्र में, महिला उत्थान के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान करने वाले व्यक्ति को दिया जाता है। महिला एवं बाल विकास विभाग से संबंधित है यह सम्मान और सर्वप्रथम इस सम्मान की प्राप्तकर्ता हैं श्रीमती बिन्नी बाई। ठीक बात है। मिनी माता सम्मान महिला उत्थान के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए दिया जाता है। महिला एवं बाल विकास विभाग से संबंधित सम्मान है और श्रीमती बिन्नी बाई जो हैं वो प्रथम प्राप्तकर्ता हैं इस सम्मान की। अगला जो है वो है ठाकुर प्यारेलाल सिंह सम्मान। ठाकुर प्यारेलाल सिंह सम्मान सहकारिता के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान देने वाले राज्य के व्यक्ति को प्रदान किया जाता है। सहकारिता विभाग द्वारा संबंधित है यह सम्मान और सब सर्वप्रथम प्राप्त करता है प्रीतपाल बेलचंदन और बृजभूषण देवांगन, दो व्यक्तियों को दिया गया था। देखिए प्रीतपाल बेलचंदन और बृजभूषण देवांगन, दो व्यक्तियों को यह सम्मान जो है वो दिया गया था। अगला जो सम्मान है वो है पंडित रविशंकर शुक्ल सम्मान। पंडित रविशंकर शुक्ल सम्मान ये सामाजिक, आर्थिक और शैक्षणिक उन्नति, सामाजिक, आर्थिक और शैक्षणिक उन्नति में योगदान देने वाले व्यक्ति या संस्था को दिया जाता है। ये संबंधित है सामान्य प्रशासन विभाग से, यानी ये सम्मान प्रायोजित होता है किसके द्वारा? सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा प्रदत्त होता है। और सर्वप्रथम प्राप्त करता है श्री केयूर भूषण जी, जो कि छत्तीसगढ़ राज्य के पूर्व मंत्री भी रह चुके हैं, ठीक है, और साथ में साहित्यकार भी हैं।
केयूर भूषण जी। ठीक है, तो ये सामान्य प्रशासन विभाग से संबंधित है, सामाजिक, आर्थिक और शैक्षणिक उन्नति के लिए दिया जाता है पंडित रविशंकर शुक्ल सम्मान। ठीक है, अगला जो सम्मान है वो महाराजा अग्रसेन सम्मान है। महाराजा अग्रसेन सम्मान है, ये दिया जाता है सामाजिक समरसता के क्षेत्र में। सामाजिक समरसता के क्षेत्र में योगदान के लिए दिया जाता है महाराजा अग्रसेन सम्मान। ये भी सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा, छत्तीसगढ़ राज्य के सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा ये जो है संबंधित है। सबसे सर्वप्रथम दिया गया था कुष्ठ निवारण संघ चांपा, जिला जांजगीर चांपा के चांपा क्षेत्र में कुष्ठ निवारण संघ जो है उस संघ को, उस संस्था को दिया गया था पहला महाराजा अग्रसेन सम्मान। अगला जो है वो है राजा चक्रधर सम्मान। राजा चक्रधर सम्मान बहुत अच्छे से आप जानते हैं, राजा चक्रधर ये संगीत और कला प्रेमी थे और राजा चक्रधर का योगदान जो है वो अमूल्य है। राजा चक्रधर जो हैं वो संगीत के क्षेत्र में और कला के क्षेत्र में संबंधित थे, इसलिए इनके सम्मान में संगीत एवं कला क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान देने वाले व्यक्ति या संस्था को दिया जाता है संस्कृति विभाग के द्वारा राजा चक्रधर सम्मान। और प्रथम प्राप्तकर्ता थे किशोरी अमोनकर। प्रथम प्राप्तकर्ता किशोरी अमोनकर। अगला महत्वपूर्ण सम्मान है पंडित सुंदरलाल शर्मा सम्मान। बहुत अच्छे से आप जानते हैं पंडित सुंदरलाल शर्मा जी, जिन्हें छत्तीसगढ़ के गांधी की संज्ञा दी जाती है, छत्तीसगढ़ राज्य के प्रथम स्वप्न दृष्टा कहलाते हैं। राजिम के निकट चमसूर नामक ग्राम में इनका जन्म हुआ था और बहुत ही महत्वपूर्ण व्यक्तित्व है हमारे छत्तीसगढ़ के, हमारे छत्तीसगढ़ के प्रमुख व्यक्तित्व हैं ये। तो इनके सम्मान में पंडित सुंदरलाल शर्मा सम्मान स्थापित किया गया है साहित्य लेखन के क्षेत्र में। पंडित सुंदरलाल शर्मा जी छत्तीसगढ़ी के एक प्रमुख साहित्यकार भी थे, तो साहित्य लेखन के क्षेत्र में दिया जाने वाला सम्मान इनके नाम पर रखा गया है। संस्कृति विभाग द्वारा ही प्रदत्त है। राजा चक्रधर सम्मान भी संस्कृति विभाग द्वारा और पंडित सुंदरलाल शर्मा जी सम्मान भी संस्कृति विभाग द्वारा ही प्रदत्त होता है। जो प्रथम प्राप्त करता हैं वे हैं साहित्यकार विनोद कुमार शुक्ल जी। छत्तीसगढ़ राज्य के एक प्रमुख साहित्यकार हैं श्री विनोद कुमार शुक्ल जी। तो साहित्य लेखन में योगदान के लिए उन्हें दिया गया था प्रथम पंडित सुंदरलाल शर्मा सम्मान। डॉक्टर खूबचंद बघेल सम्मान। डॉक्टर खूबचंद बघेल सम्मान जो है ये कृषि के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए व्यक्ति या संस्था को दिया जाता है और क्योंकि ये कृषि से संबद्ध है इसलिए कृषि विभाग द्वारा इस सम्मान की स्थापना की गई है राज्य अलंकरण के रूप में शासन के। और प्रथम डॉक्टर खूबचंद बघेल सम्मान दिया गया था श्रीकांत गोवर्धन जी को। क्लियर हो रही बात? तो विभागवार भी थोड़ा सा देखते जाइए। संस्कृति विभाग द्वारा दो पुरस्कार अभी हमने देखे हैं, सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा दो पुरस्कार देखे हैं, महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा एक पुरस्कार अभी हमने देखा है, सहकारिता विभाग द्वारा एक हमने देखा है, खेल एवं युवा कल्याण विभाग द्वारा स्थापित दो अलंकरण देखे हैं और तीन हमने देखे हैं आदिम जाति कल्याण विभाग द्वारा स्थापित तीन राज्य अलंकरण हमने देखे हैं। तो हम देख रहे हैं राज्य अलंकरण में दिए जाने वाले सम्मान किस क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए दिया जा रहा है और किस विभाग द्वारा इस पुरस्कार को प्रायोजित किया गया है और प्रथम प्राप्तकर्ता कौन है, वो हम यहां पर देख रहे हैं। तो चलिए एक बार आप यहां तक के नोट कर लीजिए, फिर आगे कंटिन्यू करते हैं। चलिए अगला सम्मान है चंदूलाल चंद्राकर सम्मान। चंदूलाल चंद्राकर सम्मान पत्रकारिता, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हिंदी के क्षेत्र में, पत्रकारिता और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हिंदी भाषा के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए दिया जाने वाला सम्मान है। यह जनसंपर्क विभाग, राज्य शासन के जनसंपर्क विभाग द्वारा प्रायोजित है और पहली प्राप्तकर्ता हैं सुश्री आरती धर। सुश्री आरती धर को यह सम्मान प्रथम बार दिया गया था, चंदूलाल चंद्राकर सम्मान। दानवीर भामाशाह सम्मान। दानवीर भामाशाह सम्मान दानशीलता और सौहार्द के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए दिया जाता है। यह समाज कल्याण विभाग द्वारा प्रदत्त है और जो प्रथम प्राप्तकर्ता संस्था थी वो थी बिलासपुर सेवा समिति। बिलासपुर सेवा समिति को दानवीर भामाशाह सम्मान दिया गया था। यति यतन लाल सम्मान। यति यतन लाल सम्मान हमारे छत्तीसगढ़ से स्वतंत्रता संग्राम सेनानी श्री यति यतन लाल सम के नाम पर सम्मान अहिंसा एवं गौरक्षा के क्षेत्र में योगदान के लिए दिया जाता है। यह भी समाज कल्याण विभाग द्वारा ही प्रदत्त है, प्रायोजित है और प्रथम प्राप्तकर्ता दो व्यक्ति थे, रमेश याज्ञिक एवं हरिप्रसाद सिंह। श्री रमेश याज्ञिक एवं हरिप्रसाद सिंह दो व्यक्तियों को यह सम्मान दिया गया था। और भी सम्मानों की स्थापना हुई थी विभागवार, लेकिन प्रथम बार जो है किसी कारणवश या प्रविष्टि की अनुपलब्धता के कारण इनको प्रथम पुरस्कार दिए नहीं गए थे। ठीक है, ठीक है, इसका जो है प्रथम प्राप्तकर्ता, ये सम्मान सारे स्थापित किए जा चुके थे, लेकिन प्रथम प्राप्तकर्ता के नाम यहां पर नहीं दिए गए हैं। तो ये थोड़ा सा ध्यान पे रखिएगा कि संस्कृति विभाग देख लीजिए, दाऊ मंदरा जी सम्मान। दाऊ मंदरा जी सम्मान जो है वो लोक कला और शिल्प के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए स्थापित सम्मान है और संस्कृति विभाग द्वारा प्रदत्त किया जाता है। मधुकर खेर सम्मान, मधुकर खेर सम्मान जो है वो अंग्रेजी पत्रकारिता, अंग्रेजी पत्रकारिता प्रिंट मीडिया के क्षेत्र में दिया जाने वाला सम्मान है और मधुकर खेर सम्मान जो है उसको भी जनसंपर्क विभाग द्वारा ही प्रदत्त और प्रायोजित किया गया है। तो देख लीजिए, अंग्रेजी पत्रकारिता प्रिंट मीडिया और पत्रकारिता इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हिंदी भाषा, ये दोनों जो सम्मान है पत्रकारिता से संबंधित, और ये हिंदी पत्रकारिता के लिए माधवराव सप्रे जी सम्मान, ये तीनों के तीनों सम्मान जनसंपर्क विभाग द्वारा दिए जाते हैं, जनसंपर्क विभाग द्वारा प्रायोजित है। तीन सम्मान है जनसंपर्क विभाग के द्वारा, ठीक है। हिंदी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पत्रकारिता, हिंदी पत्रकारिता, अंग्रेजी पत्रकारिता और प्रिंट मीडिया, तो तीनों सम्मान जो हैं वो जनसंपर्क विभाग द्वारा प्रदत्त होते हैं, ठीक है। अगला है धन्वंतरी सम्मान, भगवान धन्वंतरी सम्मान आयुर्वेद चिकित्सा के क्षेत्र में दिया जाने वाला सम्मान, और ये प्रदत्त होता है स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग के द्वारा। धन्वंतरी सम्मान आयुर्वेद चिकित्सा के क्षेत्र में योगदान के लिए स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग द्वारा प्रदत्त होता है। बिलासाबाई केवटिन सम्मान, इन्हीं के नाम पर जो है बिलासपुर नाम पड़ा है क्षेत्र का, तो बिलासाबाई केवटिन सम्मान मत्स्य पालन के क्षेत्र में योगदान के लिए दिया जाने वाला सम्मान है। मत्स्य विभाग द्वारा प्रदत्त होता है यह सम्मान, ठीक है। मत्स्य विभाग द्वारा मछली पालन के क्षेत्र में योगदान के लिए बिलासाबाई केवटिन सम्मान दिया जाता है। संस्कृत भाषा सम्मान, संस्कृत भाषा अनुसंधान रिसर्च, संस्कृत लैंग्वेज रिसर्च के क्षेत्र में योगदान के लिए दिया जाने वाला सम्मान भाषा सम्मान, संस्कृत भाषा सम्मान, और ये प्रदत्त होता है उच्च शिक्षा विभाग द्वारा, ठीक है। उच्च शिक्षा विभाग द्वारा प्रदत्त होता है संस्कृत भाषा सम्मान। पंडित लखनलाल मिश्र सम्मान अपराध अनुसंधान क्राइम रिसर्च, ठीक है, अपराध अनुसंधान क्राइम रिसर्च के क्षेत्र में दिया जाने वाला सम्मान है और स्थापित किया गया है गृह पुलिस विभाग द्वारा, छत्तीसगढ़ शासन के गृह विभाग के द्वारा, गृह पुलिस विभाग द्वारा स्थापित किया गया सम्मान है पंडित लखनलाल मिश्र सम्मान। डॉक्टर भंवर सिंह पोर्ते सम्मान, तो डॉक्टर भंवर सिंह पोर्ते सम्मान आदिवासी सेवा एवं उत्थान, आदिवासी सेवा एवं उत्थान के लिए स्थापित किया गया सम्मान है ये, और आदिम जाति कल्याण विभाग द्वारा प्रदत्त है, ठीक है। आदिम जाति कल्याण विभाग द्वारा इस सम्मान की स्थापना की गई है और राज्य अलंकरण के रूप में इसको स्थापना किया गया है। छत्तीसगढ़ अप्रवासी भारतीय सम्मान विदेशों में छत्तीसगढ़ के रहने वाले व्यक्ति जो विदेशों में रहते हैं, विदेशों में रहकर कार्य करते हैं और विदेशों में उल्लेखनीय कार्य करते हुए छत्तीसगढ़ राज्य का नाम और अपने देश का नाम रोशन करते हैं, उनको दिया जाने वाला सम्मान है छत्तीसगढ़ अप्रवासी भारतीय सम्मान। तो ये प्रमुख सम्मान हैं। यही सम्मान राज्य अलंकरण पुरस्कार या राज्य अलंकरण सम्मान कहे जाते हैं, जो छत्तीसगढ़ राज्य के विभिन्न विभागों द्वारा शुरुआत हुई है। बहुत से सम्मानों की स्थापना जो है वो वर्ष 2001 में हुई है और बाद के वर्षों में भी कुछ सम्मानों की स्थापना हुई है। तो प्रथम प्राप्तकर्ता जो थे, प्रथम प्राप्तकर्ता की जितनी प्रविष्टि उपलब्ध है वो पूरे नाम मैंने आपको यहाँ पर बता दिए हैं। और बिल्कुल लेटेस्ट में जो वर्ष 2019 में इन सभी सम्मानों के प्राप्तकर्ता हैं उसकी एक लिस्ट जो है वो मैं Telegram Channel के माध्यम से आपको उपलब्ध करा दूंगा, क्योंकि सम्मान के नाम, संबंधित विभाग, किस कार्य क्षेत्र में दिए जाते हैं और प्रथम प्राप्तकर्ता, ये बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। और वैसे तो हर वर्ष ये सारे सम्मान दिए जाते हैं, तो वर्ष 2019 में जो अंतिम बार इनको, इन सम्मानों को जिन व्यक्तियों या संस्थाओं को प्रदत्त किया गया था वो लिस्ट भी मैं आपको अवेलेबल करा दूंगा। तो प्रथम प्राप्तकर्ता और साथ में ही वर्ष 2019 में प्राप्तकर्ता, उसको एक क्रम में आप नोट बनाकर रख लीजिएगा, इसी क्रम में रहेगा और प्रथम प्राप्तकर्ता के तुरंत बाद जो लेटेस्ट होंगे उनको अपडेट कर लीजिएगा। तो अभी मैं आपको अवेलेबल करा दूंगा वर्ष 2019 का, और आने वाले माह में फिर जैसे ही इस वर्ष के लिए बताया जाएगा चयनित व्यक्तियों के नाम, तो उसको भी हम अपडेट कर देंगे। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से CGPSC एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आए हैं, यहाँ cgvyapam के एग्जामिनेशन में भी पूछे गए हैं कि किस विभाग से संबंधित है ये भी पूछा गया है, किस क्षेत्र में कौन सा सम्मान दिया जाता है ये भी पूछा गया है, प्रथम प्राप्तकर्ता को भी पूछा जाता है। तो ये ध्यान रखिएगा, छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान का एक और बहुत महत्वपूर्ण भाग है राज्य अलंकरण सम्मान और पुरस्कार। कल हमने देखा था राष्ट्रीय सम्मान जो कि छत्तीसगढ़ के विशिष्ट व्यक्तियों, विभूतियों को मिला था। आज देख रहे हैं कि हमारे राज्य में जो स्थापित किए गए सम्मान और पुरस्कार है और विभिन्न विभागों द्वारा दिए जाते हैं राज्य स्थापना दिवस के अवसर पर, तो इन सम्मान और अलंकरण को हमने देखा है। ठीक है, एक छोटी सी सूचना आपके लिए कि the Pdhantu classes द्वारा छत्तीसगढ़ पीएससी प्रारंभिक, छत्तीसगढ़ पीएससी मेंस की बैचेस जो हैं वो आने वाले समय यानी 14 सितंबर से शुरू हो रहे हैं हमारे ऑनलाइन पोर्टल पर। उससे संबंधित जानकारी आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट the Pdhantu dot com पर जाकर ले सकते हैं। वहां कोर्स रजिस्ट्रेशन वाले सेक्शन में आपको सारा डिटेल मिलेगा और यदि आप कोर्स को रजिस्टर करना चाहते हैं तो आप आसानी से Pre, pre plus mains, mains Hindi medium और मेंस English Medium की जो सेपरेट बैच हमारी शुरू हो रही है उसके रजिस्ट्रेशन ओपन हो चुके हैं, आप जाकर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। छत्तीसगढ़ पीएससी की तैयारी हम बिल्कुल न्यूनतम शुल्क में सारे स्टडी मटेरियल के साथ, क्लास टेस्ट के साथ, हिंदी भाषा, अंग्रेजी भाषा में दिए गए नोट्स के साथ हम आपको बेहतर तरीके से करवाएंगे। ठीक है, साथ में एसीएफ के लिए स्टूडेंट के लगातार कॉल आ रहे हैं कि क्या हम टेस्ट में अब भी रजिस्टर हो सकते हैं, तो हाँ, उनको मैं सूचना देना चाहूँगा कि हमारे छत्तीसगढ़ पीएससी द्वारा आयोजित होने वाले ACF ranger recruitment examination 2020 के लिए जो विगत दिनों से हमारे टेस्ट सीरीज़ चल रही है, उस टेस्ट सीरीज़ में अभी भी आप रजिस्ट्रेशन करके सभी टेस्ट पेपर आप दिला सकते हैं, सारे टेस्ट पेपर आप दिला सकते हैं और सही उत्तर के साथ मॉडल उत्तर देखते हुए उनकी बेहतर तैयारी आप कर सकते हैं। 2000 प्रश्नों का संकलन मिलेगा आपको इस टेस्ट सीरीज़ में और टेस्ट सीरीज़ के हो चुके प्रश्न पत्र भी आप दिला सकते हैं और जो आगामी होने वाले हैं उन परीक्षाओं में भी आप शामिल हो सकते हैं सफलतापूर्वक। केवल 240 रुपये की न्यूनतम शुल्क में हम 2000 प्रश्नों का संकलन उपलब्ध करा रहे हैं। साथ ही टेस्ट सीरीज़ में रजिस्टर होने वाले सभी अभ्यर्थियों को हम निःशुल्क संकलन छत्तीसगढ़ Current Affair महत्वपूर्ण तथ्य का विगत छह माहों का महत्वपूर्ण तथ्यों के संकलन की बुक बिल्कुल फ्री प्रोवाइड कर रहे हैं, जो रजिस्ट्रेशन के तुरंत बाद उन्हें दी जाएगी। ठीक है, जो कि ई बुक के फॉर्म में है, इलेक्ट्रॉनिकली आप उसको पढ़ सकते हैं अपने मोबाइल में या अपने पीसी पर। ठीक है, तो नेक्स्ट लेक्चर में फिर इसी प्रकार के छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान के महत्वपूर्ण तथ्यों के साथ मिलते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।